Hello everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर बहुत बहुत स्वागत है। दोस्तों, आज मैं आपके लिए एक ऐसी आयुर्वेदिक औषधि लेकर आया हूँ जो विश्व के सभी देशों में प्रचलित है और इसका लोग प्रयोग करते हैं। दोस्तों, आयुर्वेद में ये नंबर वन की आयुर्वेदिक औषधि मानी गई है। दोस्तों, इस औषधि का प्रयोग Nepal, Bharat, Pakistan, Saudi Arab, America, London, Australia, Kuwait आदि विभिन्न देशों में इसका प्रयोग किया जाता है। दोस्तों, आपने इसके बारे में ज़रूर सुना होगा, अगर नहीं सुना है तो आप जान लीजिए कि इसका नाम है अपामार्ग। इसे दोस्तों चिचड़ी लटजीरा भी कहते हैं। आपने चिचड़ी लटजीरा के जड़, पत्ते, तनों का प्रयोग तो किया होगा, लेकिन आज मैं दोस्तों आपको इसके बीजों का खीर बनाना बता रहा हूँ। अपामार्ग तंडुल या अपामार्ग सीड्स का खीर कैसे बनाएँ तथा यह किन किन बीमारियों में लाभदायक है, जैसा कि आप देख पा रहे हैं यहाँ पर मैं आपको अपने वीडियो में अपामार्ग के बीजों को लेकर आया हूँ, जिसके दाने चावल जैसे हैं। आप इसके दानों को साफ करके इसे खीर बना सकते हैं और इसका उपयोग विभिन्न प्रकार की बीमारियों में कर सकते हैं। दोस्तों, बताना चाहूँगा कि अपामार्ग का जो ये तंडुल है, जो ये बीज है, अकेले खुद ही या 20 बीमारियों का इलाज करने में मददगार साबित हुआ है। तो आइए दोस्तों, हम बताते हैं कि आप अपामार्ग तंडुल का खीर कैसे बनाएंगे तथा इसका उपयोग किन-किन बीमारियों में करेंगे। तो दोस्तों, बता दूं कि अपामार्ग प्रकृति में मिलने वाली एक विलक्षण व बहुउपयोगी जड़ी बूटी है। यह पच्चीसों बीमारियों की दवा है। इसके बीज छोटे चावल के जैसे होते हैं, जैसा कि आप यहाँ पर वीडियो में देख पा रहे हैं। इसका छिलका उतरे बीज 5 से 10 ग्राम ले लें, उन्हें मोटा कूट लें। अब इन्हें 250 मिलीलीटर दूध में डालकर आधा घंटा धीमी आंच पर उबालें। स्वाद के अनुसार उसमें चीनी मिलाएं व सेवन करें। तो इस तरह से दोस्तों आप अपामार्ग के बीजों का खीर बना लेंगे। अब क्वेश्चन ये है कि आखिर अपामार्ग के बीजों का जो खीर है वो किन-किन बीमारियों में लाभप्रद है। तो दोस्तों, आपको बता दूं कि अधिक भोजन करने के कारण जिनका वजन बढ़ रहा हो, उन्हें भूख कम करने के लिए अपामार्ग के बीजों की खीर बनाकर नियमित सेवन करना चाहिए। इसका प्रयोग करने से आपको प्राकृतिक तरीके से भूख कम लगेगी और शरीर की चर्बी धीरे-धीरे घटने भी लगेगी। इसके बीज चावल की तरह दिखते हैं, इन्हें तंडुल कहते हैं। यदि स्वस्थ व्यक्ति इन्हें खा ले तो उसकी भूख प्यास आदि बहुत कम हो जाती है। इसकी खीर उनके लिए वरदान है जो भयंकर मोटापे के बाद भी भूख को नियंत्रित नहीं कर पाते हैं। दोस्तों, आप इसका प्रयोग करके एक महीने में अपना वजन घटा सकते हैं। यह आपके शरीर से विषाक्त पदार्थों, टॉक्सिक सबस्टेंसेस और अतिरिक्त जल, मोर वाटर को बाहर निकालने में मदद करता है। यदि इससे आपका पेट भरा भरा सा लगे तो चिंता ना करें, यह आपको भूख नहीं लगने देगा और आपका वजन बहुत ही जल्दी कंट्रोल में ला देगा। तो दोस्तों, आइए हम आपको बताते हैं कि अपामार्ग के और क्या-क्या औषधीय गुण हैं।
दोस्तों, आपको बता दूँ कि आयुर्वेद में अपामार्ग के अनेक गुणों का वर्णन किया गया है। यह वर्षा ऋतु में पैदा होता है। इसके पत्ते अंडाकार एक से पाँच इंच तक लंबे और रोम वाले होते हैं। यह सफ़ेद और लाल दो प्रकार का होता है। सफ़ेद अपामार्ग के डंठल व पत्ते हरे व भूरे रंग के होते हैं। इस पर जौ के समान लंबे बीज लगते हैं। लाल अपामार्ग के डंठल लाल रंग के होते हैं और पत्तों पर भी लाल रंग के छींटे होते हैं। इसकी पुष्प मंजरी 10 से 12 इंच लंबी होती है, जिसमें विशेषता पोटास पाया जाता है। अपामार्ग खाने से ताकत आती है। यह पाचन शक्ति बढ़ाने के लिए यह पौधा काफ़ी फायदेमंद है। अपामार्ग मूल चूर्ण 6 ग्राम रात में सोने से पहले लगातार तीन दिन जल के साथ पीने से रतौंधी में लाभ होता है। जलोदर यानी पेट फूलने की समस्या में अपामार्ग क्वाथ एवं कुटकी चूर्ण सेवन करने से लाभ होता है। अपामार्ग को दूध के साथ सेवन करने से गर्भ धारण करने की संभावना बढ़ जाती है। दोस्तों, अगर किसी को विष चढ़ गया है, जानवरों के काटने व सांप बिच्छू जहरीले कीड़ों के काटे स्थान पर अपामार्ग के पत्तों का ताज़ा रस लगाने और पत्तों का रस दो चम्मच की मात्रा में दो बार पिलाने से विष का असर तुरंत घट जाता है और जलन तथा दर्द में आराम मिलता है। इसके पत्तों की पिसी हुई लुगदी को दंश के स्थान पर पट्टी से बाँध देने से सूजन नहीं आती और दर्द दूर हो जाता है। अगर किसी को दांतों का दर्द है तो अपामार्ग की शाखा या डाली से दातून करने पर कभी-कभी होने वाले तेज दर्द खत्म हो जाते हैं तथा मसूड़ों से खून का आना बंद हो जाता है। अपामार्ग के फूलों की मंजरी को पीसकर नियमित रूप से दांतों पर मलकर मंजन करने से दांत मजबूत होते हैं। अगर मुंह के छाले हैं तो अपामार्ग के पत्तों का रस छालों पर लगाएं। संतान प्राप्त करने के लिए अपामार्ग की जड़ के चूर्ण को एक चम्मच की मात्रा में दूध के साथ मासिक स्राव के बाद नियमित रूप से 21 दिन तक सेवन करने से गर्भधारण होता है। दूसरे प्रयोग के रूप में ताजे पत्तों के दो चम्मच रस को एक कप दूध के साथ मासिक स्राव के बाद नियमित सेवन से भी गर्भ स्थिति की संभावनाएं बढ़ जाती हैं। मोटापा के बीमारी में अधिक भोजन करने के कारण जिनका वजन बढ़ रहा हो, उन्हें भूख कम करने के लिए अपामार्ग के बीजों को, चावलों को भात या खीर बनाकर नियमित सेवन करना चाहिए। इसके प्रयोग से शरीर की चर्बी धीरे-धीरे घटने लगेगी। कमजोरी की स्थिति में अपामार्ग के बीजों को भूनकर इसमें बराबर की मात्रा में मिश्री मिलाकर पीस लें। एक कप दूध के साथ दो चम्मच की मात्रा में सुबह शाम नियमित सेवन करने से शरीर में पुष्टता आती है। अगर किसी को सिर का दर्द है तो अपामार्ग की जड़ को पानी में घिसकर बनाए लेप को मस्तक पर लगाने से सिर दर्द दूर हो जाता है। दोस्तों, अपामार्ग मलेरिया की भी दवा है। अपामार्ग के पत्ते और काली मिर्च बराबर की मात्रा में लेकर पीस लें, फिर इससे थोड़ा सा गुड़ मिलाकर मटर के दानों के बराबर की गोलियां तैयार कर लें। जब मलेरिया फैल रहा हो तो उन दिनों एक एक गोली सुबह शाम भोजन के बाद नियमित रूप से सेवन करने से इस ज्वर का शरीर पर आक्रमण नहीं होगा। इन गोलियों का दो चार दिन सेवन पर्याप्त होता है। गंजापन के इलाज के लिए सरसों के तेल में अपामार्ग के पत्तों को जलाकर मसल लें और मलहम बना लें। इसे गंजे स्थानों पर नियमित रूप से लेप करते रहने से पुनः बाल उगने की संभावना होगी।
अगर खुजली किसी को है तो अपामार्ग के पांचांग अर्थात जड़, तना, पत्ती, फूल और फल को पानी में उबालकर काढ़ा तैयार करें और इसे स्नान करें। नियमित रूप से स्नान करते रहने से कुछ ही दिनों में खुजली दूर हो जाएगी। अधकपारी अगर है, आधे सिर में दर्द है तो इसके बीजों के चूर्ण को सूंघने मात्र से ही आधा सीसी यानी मस्तिष्क की जड़ता में आराम मिलता है। इस चूर्ण को सुंघाने से मस्तिष्क के अंदर जमा हुआ कफ पतला होकर नाक के द्वारा निकल जाता है और वहाँ पर पैदा हुए कीड़े भी झड़ जाते हैं। अगर किसी को बहरापन है तो अपामार्ग की साफ धोई हुई जड़ का रस निकालकर उसमें बराबर मात्रा में तिल को मिलाकर आग में पकाएं। जब तेल मात्र शेष रह जाए तब छान कर शीशी में रख लें। इस तेल की दो तीन बूंद गर्म करके हर रोज कान में डालने से कान का बहरापन दूर होता है। आँखों के रोग के लिए भी फायदेमंद है। आँख की फूली में अपामार्ग की जड़ के दो ग्राम चूर्ण को दो चम्मच शहद के साथ मिलाकर दो दो बूंद आँख में डालने से लाभ होता है। धुंधला दिखाई देना, आँखों का दर्द, आँखों से पानी बहना, आँखों की लालिमा, फूली, रतौंधी आदि विकारों में इसकी स्वच्छ जड़ को साफ तांबे के बर्तन में थोड़ा सा सेंधा नमक मिले हुए दही के पानी के साथ घिसकर अंजन रूप में लगाने से लाभ होगा। खांसी में भी यह लाभदायक है दोस्तों। अपामार्ग की जड़ में बलगमी खांसी और दमे को नाश करने का चमत्कारिक गुण है। इसके आठ से दस सूखे पत्तों को बीड़ी या हुक्के में रखकर पीने से खांसी में लाभ होता है। अपामार्ग के चूर्ण में शहद मिलाकर सुबह शाम चटाने से बच्चों की श्वास नली तथा छाती में जमा हुआ कफ दूर होकर बच्चों की खांसी दूर होती है। निमोनिया की अवस्था में आधा ग्राम अपामार्ग क्षार व आधा ग्राम शर्करा दोनों को 30 ग्राम गर्म पानी में मिलाकर सुबह शाम सेवन करने से सात दिन में बहुत ही लाभ होता है। श्वास रोग की तीव्रता में अपामार्ग की जड़ का चूर्ण छः ग्राम व सात काली मिर्च का चूर्ण दोनों को सुबह शाम ताज़े पानी के साथ लेने से बहुत लाभ होता है। अगर कोई हैजा से पीड़ित है तो अपामार्ग की जड़ के चूर्ण को दो से तीन ग्राम, चार काली मिर्च, चार तुलसी के पत्ते, थोड़ा जल और मिश्री मिलाकर देने से हैजा में अच्छा लाभ मिलता है। बवासीर का काल है अपामार्ग। अपामार्ग की जड़, तना, पत्ता, फल और फूल को मिलाकर काढ़ा बनाएं और चावल के धोवन अथवा दूध के साथ पिएं। इससे खूनी बवासीर में खून का गिरना बंद हो जाता है। दोस्तों, इसके साथ ही गुर्दे का दर्द है, गर्भ धारण करने के लिए भी आप अपामार्ग का प्रयोग कर सकते हैं। रक्त प्रदर है, व्रण या घाव पर लगा सकते हैं। संधि जोड़ या जोड़ों की सूजन है, बुखार है, दमा या श्वास रोग है आदि विभिन्न तरह की बीमारियों में अपामार्ग के औषधि गुण का जो है आप लाभ ले सकते हैं। तो दोस्तों, आशा करता हूं कि आप इस विश्वव्यापी औषधि का प्रयोग अपनी बीमारियों को दूर करने के लिए अवश्य करेंगे। अगर वीडियो आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि मैं अपने चैनल पर ऐसे ही शिक्षा और स्वास्थ्यप्रद वीडियोज़ लेकर आता हूं, जिससे आपको बहुत सारे लाभ होने वाले हैं। तो दोस्तों, मिलता हूं आपसे नेक्स्ट वीडियो में कुछ नई जानकारी लेकर। तब तक के लिए नमस्कार।